हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो कैसा लगा आपको मेरा ये मेकअप लुक? तो जितना ज़्यादा आपको ये वीडियो में अच्छा लग रहा है ना, उससे कई ज़्यादा ये सामने से अच्छा लग रहा था और इसे करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो सबसे पहले आप अपने फेस को अच्छे से धो लो, उसके बाद आपको यूज़ करना है टोनर। टोनर हमारे स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है और जब ये हमारे स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए तो उसके बाद हम यूज़ करेंगे सीरम, क्योंकि आज का जो मेकअप लुक है वो Glowy Makeup लुक होने वाला है। और इसमें अगर आप मॉइस्चराइज़र भी अप्लाई कर लोगे तो थोड़ा सा चिपचिपा हो सकता है, तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ सीरम लगाना है। इससे हमारा जो मेकअप लुक है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और ग्लोई होगा। उसके बाद जब हमारा जो सीरम है वो हमारे स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए, मतलब कि एक आध मिनट के बाद, उसके बाद फिर आप अप्लाई करो प्राइमर। यहाँ पे मैंने लोटस का प्राइमर लिया है, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगता है ना कि इसके अलावा मुझे कोई आ, मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया है। मैं लैक्मे का लेने का सोच रही हूँ, देखती हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर यूज़ किया है सुनीशा मशरूम फाउंडेशन सीसी क्रीम का। ये हमारी स्किन को और ज़्यादा ग्लोई लुक देने में हेल्प करेगा। और इसका जो फाउंडेशन है कुछ इसी तरीके का है कि हमें गोरापन भी मिल जाता है और साथ ही इसकी जो चमक होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो इसे आप बहुत ही अच्छे से यूज़ कर पाओगे, बहुत ही ईजी आप ब्लेंड कर पाओगे इसे। उसके बाद मैंने इसे क्या किया कि मैंने इसे दो बार अप्लाई किया है। एक बार फाउंडेशन अप्लाई किया, उसके बाद फिर से मैंने ये सुनीसा का फाउंडेशन अप्लाई किया, तो दो बार मैंने किया है, ठीक है। इससे क्या हुआ, कवरेज बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल गया, ग्लो काफ़ी अच्छा मिल गया, बहुत ही खूबसूरत सा शाइनी शाइनी सा मेकअप हुआ है। आप देखो, अब मैं दोबारा ये सुनीशा का फाउंडेशन सीसी क्रीम लगा रही हूँ और डिफरेंस आप देखो। फर्स्ट टाइम में तो आपने डिफरेंस देखा ही, और यहाँ जब मैं सेकंड टाइम लगा रही हूँ इसे तो वैसे में भी आप देखो कितना खूबसूरत लुक हुआ है। बिल्कुल भी पैची नहीं लग रहा था, इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। और हमें चाहिए Glowy Makeup लुक, तो उसके लिए ये सुनीशा का मशरूम फाउंडेशन क्रीम बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। उसके बाद मैं यहाँ पे कर रही हूँ आई मेकअप। आई मेकअप के लिए मैंने सबसे पहले लिया हुआ है एक ट्रांजिशन सेट, ताकि मेरा जो आ, मेकअप है, आई मेकअप, वो उभर के आए सामने, तो बिल्कुल भी मैच करता हुआ स्किन से मैंने एक कलर लेकर अप्लाई किया अपने फेस पे। उसके बाद मैंने एक आंख पे आप देख सकते हो आईलिड पे मेकअप कर लिया है। मैंने यहाँ पे स्मोकी आई लुक क्रिएट करने की कोशिश की है। और आप देखो सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा ईजी था, तो सबसे पहले मैंने क्या किया, ब्लैक कलर का शेड लेकर के अपने आईब्रो, सॉरी आईब्रो बोल रही हूँ ना, मैंने अपने क्या कहते हैं उसको यार, आई पैलेट से लेकर के, आई शैडो पैलेट से लेकर के ब्लैक वाला लगा लिया और उसके ऊपर से ब्राउन शेड को स्मज कर दिया। बहुत ही इजी था, मुझे तो लग रहा था कि पता नहीं कैसा लुक आएगा, बट बहुत ही सुंदर लुक आया है। कैमरे से मैं बता रही हूँ ना, कैमरे से भी ज़्यादा सुंदर ये सामने से लग रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे कंसीलर लेकर जो भी एक्स्ट्रा स्मज हुए थे या फिर थोड़ा सा फैला था, क्योंकि ब्लैक शेड है तो ये आपके मेकअप को ख़राब कर सकता है, अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ हो जाए तो आपकी आंखें अजीब सी हो जाएंगी, डार्क सर्कल वाली हो जाएंगी, तो वैसा मैं नहीं चाह रही थी। और मैंने, मुझे लग रहा था कि पता नहीं कैसा होगा, स्मोकी आई लुक मैं कर रही हूँ, कैसा होगा कैसा होगा, बट बहुत ही सुंदर हुआ था, बहुत सुंदर। तो जो भी एक्स्ट्रा मुझे इधर उधर लग रहा था फैला हुआ ब्लैक और ब्राउन शेड, तो वहाँ पे मैंने बस कुछ इसी तरीके से कंसीलर को अप्लाई कर लिया और जो मेरा आई मेकअप था वो बहुत ही सुंदर लगने लगा। आप देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा था ये मेकअप। अभी मैंने कुछ किया भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बस आई शेडो लगाया और बस उस उसके जो किनारों को है बस आ, क्या कहते हैं उसे कंसीलर से सेट कर दिया। इसके बाद मैं यूज़ करने जा रही हूँ, अब मैं कर रही हूँ अपने आईब्रोज़ को सेट। तो इसके लिए आप आईब्रोज़ पोमेड का जो आता है सेट उसे यूज़ कर सकते हो या फिर आईब्रो पेंसिल आप यूज़ कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे आप उससे अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लो, जिससे आपका हाथ बैठा हुआ है, जिससे आपको अच्छा लगता है कि हाँ इससे करने के बाद मेरी आईब्रोज़ सही लगती हैं, नेचुरल लगती हैं। तो कुछ उस तरीके से आपको लुक देना है अपनी आईब्रोज़ को ताकि वो नेचुरल लगे, ठीक है। उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ कि अपने इनर कॉर्नर पे, आईलिड के इनर कॉर्नर पे आप देख सकते हो, एकदम इनर कॉर्नर पे एक ब्राउन कलर का शेड जो कि ग्लिटरी शेड था उसे मैंने अप्लाई कर लिया। और उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे लेस लाइन पे ये क्या कहते हैं ब्राउन कलर का शेड लेकर के स्मज कर रही हूँ, जो कि मैंने ब्लैक कलर के शेड को ऊपर नहीं किया था स्मज, उसी कलर को ब्राउन कलर को लेकर के मैंने अपने आईलिड के नीचे भी, आईलेस के नीचे भी अच्छे से स्मज कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ काजल। काजल लगा लेने के बाद आप देखना कितना सुंदर लुक लग रहा था कि मैं आपको क्या बताऊँ। बस थोड़ा सा गाढ़ा कर कर मैंने एक काजल लगा लिया और उसे भी ब्रश से कर लिया स्मज। और ब्रश स्मज करने के बाद आप देखना कितना सुंदर लग रहा है, आप अभी देख सकते हो कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ आईलाइनर। आईलाइनर मैं बहुत ही ज़्यादा बड़ा या फिर विंग वाला नहीं लगाऊंगी, बस हल्का सा विंग निकालूंगी और पतली लाइनर ही लगाऊंगी कि बस थोड़ी सी पता चले, और एक्स्ट्रा वैसा बहुत ज़्यादा मोटा वगैरह नहीं लगाऊंगी क्योंकि स्मोकी आई लुक किया है तो वो भी दिखना चाहिए। आप देखो कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है ना।
मेरा तो मेकअप हटाने का मन ही नहीं कर रहा था, इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था ये मेकअप। तो बस हल्का सा मैंने विंग निकाला और कुछ इस तरीके से मैंने आईलाइनर लगा लिया। दोनों तरफ मैं कुछ इसी तरीके से लगाऊंगी। इसके बाद आप देखो मेरा आई मेकअप कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। अभी तो मैंने मस्करा भी यूज़ नहीं किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे लिप लाइनर को लेकर के अपने लिप्स को लाइन कर रही हूँ और लिप लाइनर मुझे अच्छा लगा ये सेट, तो मैंने क्या किया ना कि पूरे लिप्स पे ही इसे एज अ लिपस्टिक मैंने इसे लगा लिया। तो कुछ इसी तरीके से मैं मैंने देखा कि मुझे लग रहा था कि शायद ये अच्छे से सूट करेगा, इस आई मेकअप के साथ जाएगा, तो कुछ इसीलिए मैंने लगा लिया, आप देख सकते हो। तो उसके बाद मैंने क्या किया, इस लिप लाइनर के ऊपर ब्राउन कलर का शेड लेकर के अप्लाई कर दिया। इससे लिपस्टिक का कलर और भी ज़्यादा सुंदर लगने लगा। उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ ब्लश। अरे ग्लोई मेकअप लुक कर रहे हैं तो गालों को थोड़ा सा लाल लाल चमकना भी तो ज़रूरी है, अच्छा लगेगा, है ना। तो रेड रेड मैंने थोड़ा सा अपने गालों को किया और उसके बाद मैं यहाँ पे लास्ट अप्लाई कर रही हूँ अपने आँखों पे मस्करा, जो कि मैं मैं छूट गया था यार, मैंने भूल गई थी, सच बताऊँ तो भूल गई थी मैं मस्करा अप्लाई करना। बाद में याद आया, अरे यार मैंने तो मस्करा अप्लाई किया ही नहीं। और अगर आप इसके साथ फॉल्स आई लेस लगा लोगे ना तो और भी ज़्यादा आपकी सुंदर सी लगेंगी आपकी आंखें और और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगी। तो लास्ट अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर। गाइस थोड़ी सी आवाज़ आ रही होगी आपकी, आपके पास नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो रही है तो वो आ रही होगी आपके पास आवाज़, तो उसके लिए सो सॉरी। लाइटिंग भी थोड़ी सी कम है, सो सॉरी गाइस। एंड यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर। हाइलाइटर को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे आपका मेकअप और भी ज़्यादा सुंदर लगता है, ग्लोई लगता है। सो गाइस अब आप देख सकते हो मेरा मेकअप लुक जो कि कुछ इस तरीके का था। तो कैसा लगा आप सबको प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में। So till then bye bye.